हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Medstudclass में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको एक prulastin M syrup के बारे में। तो दोस्तों, आपने काफ़ी सारे सिरप्स भी देखे होंगे जहां पर मोंटेलुकास्ट कंटेंट होता है। यहाँ पर एक नया कंटेंट दिया गया है बिलास्टीन, यानी बिलास्टीन अब न्यू मॉलिक्यूल ऐड हो गया है, उसके साथ साथ मोंटेलुकास्ट कॉम्बिनेशन आपको मार्केट में मिल जा रहा है। तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आप अगर इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को, अगर लाइक लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि हम वर्ल्ड के हाईएस्ट वीडियोस और कॉस्मेटिक वीडियोस रिव्यू करते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। prulastin M जो होती है ये सिरप आपको आ, मार्केट में कहीं भी मिल जाती है, लेकिन डॉक्टर की पर्ची के बगैर नहीं मिलेगी। ये होता है अल्केम कंपनी, जो कि स्टैंडर्ड कंपनी होती है, और prulastin M, bilastine और मोंटेलुकास्ट कंटेंट होते हैं। ये एक सौ पाँच रुपये में आपको मार्केट में कहीं भी मिल जाती है। याद रखिए ये किसको दिया जाता है, इसकी क्या side effects हैं और कैसे लिया जाता है, क्या कॉम्प्लिकेशन और प्रिकॉशंस लेनी है, ये सब जानकारी दूंगा। दोस्तों ये दिया जाता है जहां पर आप बच्चों को सर्दी होती है। याद रखिए सबसे छोटे बच्चों को, यानी लेस देन टू या three years, less than two years जो होते हैं वहाँ पर नहीं दिया जाता जब तक कि आपके पीडियाट्रिशियन नहीं बताते हैं। तो prulastin M जो होता है बिलास्टीन कंटेंट होता है और मोंटेलुकास्ट होता है। मोंटेलुकास्ट तो आप काफ़ी सारे कॉम्बिनेशंस देखे होंगे, यूज़ भी किए होंगे, जैसे कि मोंटेर एलसी किट होता है या मोंटेर एलसी होता है, जहाँ काफ़ी सारे आपको सिरप्स मिल जाते हैं जहाँ पे मोंटेलुकास्ट होता है। लेकिन जब मोंटेलुकास्ट के साथ यूजुअली लिवोसिट्रिजीन कंटेंट होता था, यहाँ पर बिलास्टीन दिया गया है। बिलास्टीन एक ऐसी एंटीहिस्टामिनिक ड्रग है जो कि आपको सर्दी कम करने में, हिस्टामिन रिलीज में कम करने में मदद करती है, यानी सर्दी, नाक, जुकाम जो होती है वो कम कर देती है और खांसी भी कम कर देती है, और इसका जो है नाक से पानी बहना भी कम कर देती है, जिसकी वजह से आपको क्या होता है, सर्दी से छुटकारा मिल जाता है। ये याद रखिए, ये जो होता है बिलास्टीन जो होता है ये एक्चुअली एंटी हिस्टामिनिक होने की वजह से हिस्टामिन सेल रिलीज कम कर देता है, जिसकी वजह से आपको एलर्जिक रिएक्शंस भी कम हो जाते हैं। और उसके साथ साथ ऐड किया गया है मोंटेलुकास्ट। मोंटेलुकास्ट भी एक एंटी हिस्टामिनिक ड्रग होती है। जो मोंटेलुकास्ट जो होता है वो भी एक्चुअली एलर्जीज, कंजेशन और राइनोरिया यानी नाक से पानी बहने को भी बंद कर देता है। तो यूजुअली इसको खाली पेट लेना बेहतर रहेगा, लेकिन इसे आधे घंटे के बाद जल्दी से खा लिए खा, खाना लेना बेहतर है, क्योंकि नींद भी आ सकती है। तो और थर्ड इम्पॉर्टेंट जो इसके अंदर याद रखना है कि ये दवाई अगर कोई और सर्दी की दवाई डालते हो तो रोके ना डालें। और फोर्थ इम्पॉर्टेंट चीज़ जो मैं बताना चाहता हूँ कि आपको कि ये prulastin M के साथ एंटीबायोटिक या कफ सिरप भी ऐड कर सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ती है तो, ये आपके डॉक्टर ही बता पाएंगे। side effects होंगे, उल्टी हो सकती है, कभी-कभी लूज मोशंस भी हो सकते हैं, पेट दर्द हो सकता है, या तो सर्दी कम नहीं हो सकती है। यूजुअली सर्दी कम नहीं होती है क्योंकि मौसम के साथ होने की वजह से या तो वायरल इन्फेक्शन की होने से, तो सर्दी काफ़ी लंबा समय लेती है। और बिलास्टीन की एक अच्छी बात यह है कि ये नींद नहीं आती, नींद नहीं लाती है, तो इसकी वजह से बच्चा स्कूल जा सकता है, पढ़ाई कर सकता है। अगर कोई उसकी एग्ज़ाम होती हो नेक्स्ट डे तो उसे बहुत हेल्पफुल होती है। तो prulastin M Alkem company की नई सिरप है, जहाँ पर बिलासिन और मोंटेलुकास्ट इसका कंटेंट दिया गया है। तो चलिए दोस्तों thank you so much subscribe कीजिए शेयर कीजिए और लाइक कीजिए इस वीडियो को। Take care bye.